दोस्तों अक्षिकुमार की जिस सुरेवन शी मूवी का हम काफी समय से बेश सब्री से इंतिजार कर रही थे आखिरकार उनकी मूवी 5 नवेंबर को OTT प्लाटफॉर्म पर रिलीज हो गई है जिसने आते ही OTT प्लाटफॉर्म पर तहलका मचा दिया है इसलिए तो इस फिल्म को देखा जहांदर शको ने अपना क्रश दिखाया था वही अब उनके इस फिल्म को क्रश को ही देखते हुए मूवी की स्टार कास्ट भी इस पर अपने अपने रियाक्शन देते हुए नजर आई तो इसलिए आज की इस वीडियो में हम आपको सूरेवनशी फिल्म से जुड़ी अपडेट लेकर आए है कि फैंस के क्रेज को देखकर फिल्म की स्टार कास्ट ने क्या क्या रियाक्शन दिया है तो आईए एक एक करके जान लेते है फिल्म के निर्देशक रोहिचेटी का फिल्म के अपार सफलता को देखकर बहुत ही जादा खुश है और दिल से फैंस का शुक्रिया अदा किये जा रहे हैं और उनका तो मानना है कि दरशकों की वज़े से ही इनकी फिल्म इतनी सफल हुई है जिहां फिल्म में कैमियो रोल करते हुए नजर आएं रनवीर सिंग ने फिल्म की सफलता को देखकर फैंस को बहुत ही धन्यवाद कहा और उन्हें थोड़ा सा गिल्टी फील हो रहा था कि काश वे इस फिल्म में कैमियो ना करके ली ड्रोल में होते वेल इसके बावजूद भी रनवी सिंग बहुत ही जादा खुश है नमबर त्री अजे देवगन बॉलिवूड इंडस्ट्री के सिंगम टाइटल हसल वाले अजे देवगन फिल्म में रनवी सिंग की तरफ से आम योग करते हुए नजर आए थे जोहां जेनता ने इन पर इतना प्यार बताया कि आजे देवगन के तो आँसो ही छलग गए जो कि आप इस तस्वीर में देख पा रहे होंगे नमबर फॉर केट्रीना कैफ फिल्म की लीड हिरोईन का किरदा निभाने वाली केट्रीना कैफ अक्षे कुमार के साथ काम करके बहुत ही जादा खुश हैं क्योंकि उनको पता है कि जब भी उन्होंने अक्षे कुमार के साथ किसी भी फिल्म में काम किया है वे फिल्म वाकि इतिहास रचते हुए नजर और इसलिए तो केट्रीना कैफ अक्षे के साथ साथ फैंस को दिल से धन्यवाद कह रही है जिहां पिनीत अक्षे कुमार ने इन सभी सितारों की तरह इस फिल्म को लेकर बहुत जादा भावुक होते हुए नजर आएं उन्होंने कहा कि जितना हमने महनत किया वाकि दर्शकों ने हमें उतना ही प्यार दिया इसने तो वे अपनी इस फिल्म के बलॉग बस्ट होने का क्रेडिट ना सिर्फ निर्देशक रोहे चर्टी को दे रही हैं बलकि फैंस को भी दिये जा रही है तो दोस्तों आपको अक्षिय और केट्रीरा की सुरेवन्ची मूवी कैसी लगी आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही बॉलिवुड जगट से जोड़ी ऐसी मसालादार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले